मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार तुझ पे निसार कर दूँ। मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों। ये मेरा वीलॉग इस मौजू पे है कि आइए फिर से Pakistan को बनाएं। ये उजड़ा Pakistan, ये ज़ख्मी Pakistan, ये खून खून Pakistan, हम लोगों को, हम Pakistan के प्यार करने वालों को वो पुकार रहा है कि आओ मुझे बचाओ, आओ मुझे बचाओ इन चोरों, डाकुओं, करप्ट और टेररिस्ट से। ये Pakistan हम सब का है। हम अपना वक्त तकरीबन गुजार चुके, अब ये अगली जनरेशन की बारी है। लेकिन क्या आप इस ज़ख्मी Pakistan को, तबाहशुदा Pakistan को अपनी अगली नस्लों के हवाले करेंगे, इस उम्मीद से करेंगे कि ये Pakistan वो ठीक करें? जब हमने इसको तबाह बर्बाद करने के लिए आवाज़ नहीं उठाई तो उन बच्चों से आप क्या उम्मीद रखते हो? हमें कम अज़ कम इस Pakistan को उसकी ट्रैक पे, बनने के ट्रैक पे लेके आना है, और उस ट्रैक पे जब ले आएंगे तो तब जाके अगली जनरेशन को भी एक डायरेक्शन मिलेगी कि हमने Pakistan को बना रहे हैं। अभी तो डायरेक्शन हमने वो दी है कि हम Pakistan को खा रहे हैं और Pakistan को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। एक भी काम ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मुस्लिम लीग हो गई या पीपल्स पार्टी हो गई या जे यू आई, ए एन पी, ये तमाम वो चोर डाकू हैं जो कि पिछले साल हा साल से Pakistan को इनडायरेक्टली या डायरेक्टली खाओ पियो और भाग जाओ इस पॉलिसी पे काम कर रहे हैं। इन्हीं लोगों ने एस्टेब्लिशमेंट के अंदर अपने हवारी एजेंट पैदा करते हैं, उन्हीं को इस्तेमाल करते हैं, कौम को बेवकूफ़ बनाते हैं। एक वक्त में वो पॉलिटिशियंस जो हैं, करप्ट पॉलिटिशियन, एस्टेब्लिशमेंट के अदाकारों को गालियां देते हैं, ये शो करने के लिए कि वो इन अदाकारों के खिलाफ बहुत हैं, वो इनको पसंद नहीं करते।
जैसे मरियम के मिसाल देता हूँ, मरियम के पापा चोर डाकू, वो बगैरत इंसान हमेशा जनरल बाजवा का नाम ले रहा है, DGISI का नाम ले रहा है, फलां का नाम ले रहा है और बकवास कर रहा है। मरियम ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है ओपनली। लेकिन क्या उन एस्टेब्लिशमेंट के अदाकारों ने इन बगैरतों के खिलाफ कोई एक्शन लिया? नो, नॉट एट ऑल। लेकिन अगर कोई इन रियलिटी में सच में अगर किसी ने नाम लिया तो इन्होंने मुकदमे बना दिए। जनरल बाजवा और उसके जो खरीदार गुलाम हैं उन्होंने मुकदमे बनाना शुरू कर दिए, लोगों को उठा के उनको नंगा करना शुरू कर दिया। बात यह है कि ये वो लोग हैं, ये वो एजेंट हैं उन करप्ट अनासर के जिन्होंने इस Pakistan को तबाह बर्बाद किया है, लूट खसूट की है। इनको कोई एहसास नहीं है, सिर्फ नारेबाजी, पुकार और अवाम और मर गए और ये कर गए, हम हमने ये सड़क इफ्तिताह किया, हमने मोटरवे बनाई, और तुम्हारे बाप के पैसे थे वो पैसे तो वो कर्जा लिया उसमें से 40 परसेंट आपने खा लिया, 60 परसेंट लगा के नारे मार रहे हो कि ये सड़कें तुम्हारे बाप ने बनाई, जो मर गया चोर और डाकू खानदानी हो तुम डाकू, तुम लोगों ने क्या बिल्ड करना है? एक कप का चाय नहीं पिलाते, वो भी गवर्नमेंट ऑफ Pakistan के पब्लिक मनी से पैसे लेते हो। बात ये है कि ये मेरे मैं छोटे जो हमारे नस्लें यंग हैं, लड़कियां हैं या लड़के हैं, मैं उनसे मुखातिब हूं कि खुदारा आपको आगे खुद बढ़ना होगा। आप इंतज़ार मत कीजिए कि आपके पास एक लीडर Imran Khan बेचारा ज़ख्मी हालत में बार बार आपको बुलाए, बार बार वो आए। आप खुद सोचिए कि Imran Khan कब तक ये काम करता रहेगा। सेवेंटी इयर्स का वो ऑलरेडी है, अल्लाह ताला उसको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। मैं पहले भी एक दफ़ा वीलॉग में कह चुका हूँ, इन तमाम अपने यंगस्टर से, लड़कियां हो लड़के, फिर दोबारा मैं कह रहा हूं लड़कियां हो लड़के हो, अब वो ज़माना नहीं है कि लड़कियां पीछे और लड़के आगे, सब बराबर है। खुदारा अपने अंदर Imran Khan पैदा कीजिए, अपने अंदर Imran Khan पैदा कीजिए और रास्ता वो अपनाइए जो Pakistan और आप सब के लिए, इस कौम के लिए बेहतर है। आप मौलवी फुजला या पीपल्स पार्टी या कोई, ये सब गलीज लोग हैं। याद रखिएगा कि जो मजहबी आपको पुकारते हैं, कभी किसी का नाम कभी किसी का नाम, अगर आप बात करें कोई ऐसी क्वेश्चन करें तो आपके ऊपर वो जनाब वो ब्लास्फेमी केस और ये वो बना देते हैं। क्यों? ये चोर है, आप आपके सवाल का ये जवाब नहीं दे सकते। इस्लाम इस्लामती का मजहब है, हमने उसको लेके चलना, मुसलमान है। इस Pakistan को हमने जिस नाम पे लिया, इस्लाम के नाम पे लिया, हमने वो Pakistan बनाना है। हमने ये Pakistan वहाबी, देवबंदी, शिया, सुन्नी, ये वो लाबला के नाम पे नहीं लिया।
ये Pakistan हमने इस्लाम के नाम पे लिया, तो हम सबसे पहले इंसान, फिर इस्लाम। वो वाला इस्लाम जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। अगर आप उसको फॉलो करोगे तो आप सही में मुसलमान हो। अगर ये फजलू और दाएं बाएं मौलवियों को फॉलो करोगे, हकीकत में हमें अपना एहतसाब खुद करना पड़ेगा। लिहाजा इस Pakistan को सबसे पहले हमने मुसलमानों को इस्लाम बनाना है। नंबर दो, जुडिशियल सिस्टम। याद रखिएगा, ये जो यंग Lawyer हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि याद रखिए, Pakistan हर कंट्री के अंदर अगर कोई बेहतर पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर लेजिस्लेशन दे सकता है, वो है Lawyers। पिंड का चौधरी नहीं दे सकता, वडेरा नहीं दे सकता। ये जितने हवारी है, जैसे बेनजीर, वो क्या कहते हैं इसको, बेनजीर का बेटा वो है या मरियम है, क्या ये लेजिस्लेशन देंगे? जिनको अपना मुंह धोने का तरीका तो आता नहीं है, तो वो लेजिस्लेशन देंगे। मैं यंग जो पढ़े लिखे लड़के हैं, Lawyers हैं, Doctors हैं, Engineers हैं, मैं ये है क्रीम ऑफ द नेशन, मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदा के लिए आगे आइए, अपने आप को पेश कीजिए। आप पॉलिटिक्स में आए, इलेक्शन लड़िए, अपने इलाके के लोगों की रिप्रेजेंटेशन कीजिए, और उसके बाद जब आप असेंबली में आके लेजिस्लेशन करेंगे तो वो आप याद रखिएगा इस Pakistan को ट्रैक पे लाएंगे, Pakistan को रीबिल्ड के अंदर आप अपना हिस्सा लेंगे। ये मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। लेकिन ये सिलसिला उसी वक्त होगा जब आप खुद अपने आप को पेश करोगे। हमें इस Pakistan को रीबिल्ड करने के लिए बड़ी मेहनत की जरूरत है, और स्पेशली आपका जुडिशियल सिस्टम। जिस मुल्क के अंदर जुडिशियल सिस्टम स्ट्रांग है वो मुल्क तरक्की करते हैं। फिर याद रखिएगा, कोई भी आर्मी चीफ हो या कोई अदाकार हो, कोई इलेक्शन कमिश्नर हो, कुछ ये तमाम लोग कोर्ट्स के आगे खड़ा नहीं हो सकेंगे। जो जजेस हैं, अगर वो सही मानों में इंसाफ दें, किसी चोर उचक्के डाकू की जरूरत नहीं है कि वो इलेक्शन भी लड़ सके। हमें इस चीज का बड़ी काउंटर करना है। और आज जो मैं पहला सबक जो दिया है वो यंगस्टर्स के लिए है, स्पेशली जो हमारे यंग Lawyers हैं उनके लिए, कि मेरी हम Engineers हैं, Doctors हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर हमने वाकई Pakistan को रीबिल्ड करना है तो हमें याद रखिएगा आप लोगों को आगे अपने आप को पेश करना होगा। जब आप आगे आओगे, इन चोर डाकुओं लुटेरों को हम खुद एहतसाब करेंगे, अदालतों को बनाएंगे, लेकिन साथ अदालतों की हम हेल्प भी करेंगे। मौजूदा जुडिशियल सिस्टम 100% करप्टेड है, 100% फेल है, खरीदे हुए जजेस हैं। एक दुनिया की या अवाम की आंखों में धोखा देने के लिए, नमक छिड़ने के लिए सिर्फ एक फैसला हक में करेंगे, 99 करप्ट पॉलिटिशियंस के हक में करेंगे जो करप्ट चोर डाकू हैं। लिहाजा इस चीज़ को सोचिएगा। आज का जो मेरा वीलॉग है ये एक नंबर है, नंबर वन Pakistan की तरक्की के लिए। ये इस तरह के वीलॉग मैं बनाता रहूंगा और आपसे बात करता रहूंगा। आज की ये वीलॉग इस उम्मीद से मैं आप बंद कर रहा हूं कि आप तमाम यंग लोग सोचिएगा, ये पुरानी हिस्ट्री, ये हो गया था, वो हो गया था, उस ज़माने में फलाने ने ये किया था। हिस्ट्रियों से सबक सीखा जाता है, हिस्ट्रियों को रिपीट नहीं किया जाता। जो बुरी हिस्ट्री होती है उसे सबक लिया जाता है। अच्छी हिस्ट्री हो तो डेफिनेटली उसे उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन बार बार हम ये क्रिएट रहे कि 71 में क्या हुआ, 65 में क्या हुआ, 48 में क्या हुआ, 56, हम फिर आगे नहीं चल सकेंगे। Think positive and go further, think positive and go further, very coolly and calmly. और हमने जितने ये लोग अफिलिएटेड हुए हैं, गलत माइंड उनके उनका brain wash किया गया है, हमने उनको भी ठीक करना है। ये बड़ा ज़रूरी बात है। तो काइंडली अपने आप को पेश कीजिए। अल्लाह ताला आपके साथ हमेशा हमेशा साथ रहे। अल्लाह ताला इस Pakistan का बेहतर से बेहतर करे और अल्लाह फजल करे हम सब पे और हमें हदायत दे कि हम इस Pakistan के लिए, Pakistan के अदारों का अच्छा सोचिए और इनको रीबिल्ड कीजिए। इस उम्मीद के साथ आज की फौज आज का वीलॉग बंद करता हूँ। नेक्स्ट टाइम इंशाअल्लाह ताला फिर दोबारा इसी में बात करेंगे। पाक फौज जिंदाबाद, Pakistan पाइंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम।
मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार तुझ पे निसार कर दूं। मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार।